अक्सर जब भी हम किसी चीज़ को सीखते हैं, एग्जाम्पल के लिए अभी आप डांस सीख रहे हैं, वीडियो एडिटिंग सीख रहे हैं, या फिर अभी आपने drawing प्रैक्टिस करना शुरू किया है, पोर्ट्रेट्स बनाना शुरू किया है, बिल्कुल ज़ीरो शुरुआत की है, और ये हैं शुरुआत में drawing के रिजल्ट्स। आप मेरे ही मान लीजिए, शुरुआत में सबके ऐसे ही रिजल्ट्स होते हैं और ये हैं अभी के रिजल्ट्स। और यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में जैसे छः महीने लग जाते हैं, एक साल या फिर हो सकता है दो साल, बट ये जो टाइम है शुरुआत से अभी तक एक साल दो साल जो भी है, ये कोई नहीं देखता। अगर कोई चीज़ देखता है तो वो है आपकी स्किल्स कि आपने अभी तक क्या सीखा और कौन सी वो गलतियाँ हैं, मिस्टेक्स हैं जो आप अभी भी दोहरा रहे हैं। सो इस वीडियो में मैं इन्हीं मिस्टेक्स की बात करने वाला हूँ जो अक्सर drawing आर्टिस्ट अपनी शुरुआत में करते हैं, और ये सब मैं खुद अपने एक्सपीरियंस से बताने वाला हूँ। शुरुआत में मुझसे भी ये गलतियाँ हुई थी और शायद हो सकता है आप भी कर रहे हो, बट डोंट वरी गाइज, इस वीडियो में मैं कुछ drawing tips बताने वाला हूँ। अगर आप इन tips को फॉलो करते हैं तो यकीन मानिए आपको एक प्रो आर्टिस्ट बनने से कोई नहीं रोक सकता। तो शुरुआत करते हैं पॉइंट नंबर वन से, keep light pressure on the pencil while drawing. शुरुआत में जब हम ड्रॉ करते हैं तब हमें पेंसिल पर प्रेशर कंट्रोल का इतना कुछ पता नहीं होता है और हम ऐसे ही ड्रॉ करते रहते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैं कुछ ड्रॉ कर रहा हूँ, एक तरफ मैं पेंसिल पर लाइट प्रेशर अप्लाई करके ड्रॉ कर रहा हूँ और दूसरी तरफ मैं पेंसिल पर थोड़ा एक्स्ट्रा प्रेशर अप्लाई करके ड्रॉ कर रहा हूँ। और इसके बाद जैसे ही मुझसे यहाँ पर कोई मिस्टेक हो जाती है जिसे मुझे सही करने के लिए इसे इरेज करना पड़ेगा, तो अभी मैं इसे इरेज करता हूँ। और दोनों तरफ इरेज करने के बाद आप देख सकते हैं जहाँ पर हमने लाइट प्रेशर अप्लाई करके ड्रॉ किया था वहाँ तो सही से इरेज हो गया, बट जहाँ पर पेंसिल पर एक्स्ट्रा प्रेशर अप्लाई करके ड्रॉ किया था वहाँ अच्छे से इरेज नहीं हुआ है और आउटलाइंस अभी भी साफ नज़र आ रही हैं। तो आउटलाइंस और shading ड्रॉ करने के लिए अपनी पेंसिल पर प्रेशर कंट्रोल हमेशा लाइट ही रखें। और इतना कुछ ड्रॉ करते करते मेरी पेंसिल अभी शार्प नहीं रही। तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है sharp your pencil first and draw later. जब भी मैं पहले ड्रॉ करता था पेंसिल को सिर्फ एक या दो बार ही शार्प करता था, मतलब पेंसिल की शार्पनेस पर ज़्यादा कुछ ध्यान नहीं देता था। और अभी वीडियो में मैं एक तरफ तो शार्प पेंसिल के यूज से ड्रॉ कर रहा हूँ, जबकि दूसरी तरफ मैंने पेंसिल को बिल्कुल भी शार्प नहीं कर रखा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं शार्प पेंसिल के यूज से ज़्यादा अच्छे से ड्रॉ कर पा रहा हूँ। और शार्प पेंसिल के यूज से आप हेयर, बियर्ड, आउटलाइंस और साथ ही पेंसिल shading बहुत ही बढ़िया ड्रॉ कर पाते हो। तो कुछ भी ड्रॉ करो, अपनी पेंसिल को हमेशा शार्प रखो। पेंसिल को शार्प करते टाइम बहुत बार ऐसा होता है कि हमारी पेंसिल की लीड ब्रेक हो जाती है, जो कि हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, use a new sharpener. देखिए, जब भी किसी पेंसिल की लीड ब्रेक होती है तो उसके मेन रीज़न दो ही हो सकते हैं। या तो पेंसिल की क्वालिटी ख़राब हो सकती है, और अगर पेंसिल ख़राब है तो कुछ नहीं कर सकते, दूसरी पेंसिल को यूज़ करना होगा। और इसके अलावा पेंसिल की क्वालिटी अच्छी होने पर भी लीड ब्रेक हो रही है तो फिर आपका शार्पनर बहुत पुराना हो चुका है और आपको अभी एक न्यू शार्पनर का यूज़ करना चाहिए। बिकॉज़ जब शार्पनर नया होता है तो तो वो अच्छे से पेंसिल को शार्प करता है, बट इसके अलावा थोड़ा सा पुराना होने पर वही शार्पनर पेंसिल की लीड को ब्रेक करने लगता है। सो पेंसिल को शार्प करने के लिए टाइम टू टाइम शार्पनर बदलते रहें, जिससे आपकी पेंसिल की लीड ब्रेक ना हो। और मैंने यहाँ पर शार्प पेंसिल की हेल्प से shading कर रखी है, जिसे मैं अभी ब्लेंड करूँगा, जो कि हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, do not use fingers for blending. इस मिस्टेक को मैंने भी बहुत बार रिपीट किया है। ब्लेंडिंग के लिए आप और ब्लेंडिंग टूल्स का यूज़ कर सकते हैं, जैसे पेपर स्टम्प या मेकअप ब्रश का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास ये सब नहीं है, टिश्यू पेपर का यूज़ कर सकते हैं। इन सब टूल्स के यूज़ से हम ज़्यादा अच्छे से ब्लेंड कर सकते हैं, स्मूथ ब्लेंड कर सकते हैं। और अभी जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है टेप your paper sheet. जब हम पेपर शीट पर ड्रॉ करते हैं, चाहे shading हो, ब्लेंडिंग हो या फिर आउटलाइंस हो, जैसे अभी ड्रॉ कर रहा हूँ, सो ड्रॉ करते टाइम पेपर शीट अपनी जगह से मूव हो रही है, जिसको मुझे अपने दूसरे हाथ से होल्ड करके ड्रॉ करना पड़ रहा है। और इसका सोल्यूशन यही है कि आप अपनी पेपर शीट को पहले टेप की हेल्प से होल्ड करें और बाद में आराम से अच्छे से ड्रॉ करें। सो हमारा सिक्स्थ पॉइंट है shading well first and blending later. जब भी हम किसी चीज़ की shading करते हैं तो हम हाइलाइट्स के लिए दो ही तरीक़ों से shading करते हैं। पहला कि हम हाइलाइट्स वाले एरियाज़ या स्किन के वाइट एरियाज़ में shading नहीं करते हैं और बस सीधा इसे ब्लेंड कर देते हैं, जबकि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। हमें shading कंप्लीट फेस स्किन के लिए ड्रॉ करनी पड़ती है। हाइलाइट्स वाले एरियाज़ के लिए हम बहुत कम पेंसिल पर प्रेशर कंट्रोल अप्लाई करके लाइट वैल्यूज़ को अच्छे से ड्रॉ कर सकते हैं, जो कि ब्लेंड करने पर भी हमें अच्छे रिजल्ट्स देता है। तो हमें पहले अच्छे से shading करनी चाहिए और फिर बाद में ब्लेंडिंग करनी चाहिए। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर, use tissue paper for hand support. जब भी आप किसी ऑब्जेक्ट की shading करते हो या फेस shading करते हो और बहुत टाइम दे के आप उसे ड्रॉ कर रहे हो, तो ऐसा तो है नहीं कि आप ये बहुत इजीली कर पा रहे हो। नॉर्मल सी बात है, आपको बहुत हार्डवर्क करना पड़ रहा है, मेहनत करनी पड़ रही है और लगभग आपका आर्ट वर्क कंप्लीट होने वाला हो और आपको सडनली पता चले कि आपकी सारी मेहनत बेकार गई, बहुत बुरा लगता है ना। और इसका सिर्फ एक ही रीज़न है कि shading करते टाइम हैंड सपोर्ट के लिए टिश्यू पेपर का यूज़ नहीं किया। ज़रूरी नहीं कि आप टिश्यू पेपर का यूज़ करें, आप किसी भी पेपर या शीट का यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपकी drawing ख़राब होने से बच जाएगी। And point number eight, use a flat and clean table to draw. ये सुनकर आप सोच रहे होंगे कि सभी फ्लैट टेबल यूज़ करते हैं, तो मैं आपको एक बार अपनी टेबल दिखाता हूँ जिसे मैं पहले यूज़ करता था। आप मेरी पहले की वीडियोज़ में देख सकते हैं।
अगर मैं इस टेबल पर shading करता हूँ तो अच्छे से shading नहीं कर पा रहा हूँ। और अगर पहले की बात करें तो पहले मैं इस टेबल पर दो तीन एक्स्ट्रा पेपर शीट की हेल्प से अच्छे से ड्रॉ कर पाता था। और अभी मैं फ्लैट टेबल का यूज़ करता हूँ जो कि ये है। और अगर आप पहले से ही फ्लैट टेबल का यूज़ करते हैं तो पहले उसे अच्छी तरह से क्लीन करें, बाद में उस पर ड्रॉ करें, क्योंकि अगर हम अच्छे से टेबल को क्लीन नहीं करते हैं तो shading कुछ इस तरह से होती है। Shading में ब्लैक ब्लैक डॉट्स अलग से नज़र आने लगते हैं, जिससे हमारी shading बहुत ख़राब दिखने लगती है। और जो नेक्स्ट पॉइंट है वो हाइलाइट्स के बारे में है। Use mechanical eraser, not white pencil और pen for sharp highlights. Normally जब भी हम बियर्ड ड्रॉ करते हैं, हेयर ड्रॉ करते हैं, जिनको realistic दिखाने के लिए इनमें हाइलाइट्स को ड्रॉ करना बहुत ज़रूरी होता है। और इन हाइलाइट्स को ड्रॉ करते टाइम शुरुआत में हमारी यही मिस्टेक होती है कि हम वाइट पेंसिल का यूज़ करते हैं, जिसके रिजल्ट्स कुछ खास नहीं होते। शार्प हाइलाइट्स को अच्छे से ड्रॉ करने के लिए मैकेनिकल इरेजर सबसे बढ़िया टूल है। मैकेनो इरेजर से शार्प हाइलाइट्स को ड्रॉ करने के बाद drawing जो है काफ़ी हद तक realistic लगने लगती है। और हमारा सबसे लास्ट पॉइंट है number ten, learn new ideas for drawing. जब भी कोई beginner होता है तो ऐसा तो है नहीं कि हम एक बार में ही अच्छे से ड्रॉ कर पाते हैं। अच्छे से ड्रॉ करने के लिए हमें एक ही चीज़ को बार बार ड्रॉ करना पड़ता है और एक ही चीज़ को बार बार ड्रॉ करने के लिए हमारे अंदर पेशेंस का होना बहुत ज़रूरी होता है, जो कि शुरुआत में थोड़ा मुश्किल होता है। अगर आप में पेशेंस ही नहीं है तो आप बोर होने लगते हैं, जिससे आप डिमोटिवेट होने लगते हैं। तो शुरुआत में आप बार बार ड्रॉ कर रहे हो और आपसे अच्छे से ड्रॉ नहीं हो रहा है तो आप उसे वहीं छोड़ दो और कुछ और ड्रॉ करने की प्रैक्टिस करो। जब भी आप बोर होने लगें तो कुछ नया ड्रॉ करें। कभी graphite pencil से, कभी कलर पेंसिल से या फिर कभी चारकोल पेंसिल से ड्रॉ करते रहो। और इसके साथ ही कभी फेस, नोज, बियर्ड या फिर अलग-अलग ऑब्जेक्ट को ड्रॉ करते रहो। Drawing के लिए नए-नए आइडियाज़ को ड्रॉ करो। इससे होगा ये कि आप कभी बोर नहीं होते हैं और साथ ही नए-नए drawing आइडियाज़ सीख पाते हो, जिससे कि आप में धीरे-धीरे पेशेंस भी आने शुरू हो जाते हैं। और अगर आप एक प्रो artist बनना चाहते हैं तो आपको अलग-अलग तरह से अच्छे से ड्रॉ करना आना चाहिए, जैसे black and white portraits, colourful portraits, body shapes, realistic artworks, object drawings, charcoal pencil artworks. और इसी के साथ आप में पेशेंस का होना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये हैं वो drawing tips जिन्हें आप फॉलो करके एक प्रो artist बन सकते हैं। सो कौन सी वो mistakes हैं जिनको आपने अपनी शुरुआत में किया था, या फिर कौन सी वो drawing tips हैं जिन्हें आप हमेशा फॉलो करते हो, कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिली है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। एंड अगर आप इस चैनल पर न्यू हो तो न्यू वीडियोज़ के लिए चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करना। सो जल्दी मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में।